अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे sev puri. हमने दो कप मैदा लिया है, इसमें हम आधा टीस्पून नमक डालें। ऑयल लिया है हमने, दो तीन टेबल स्पून हमारा ऑयल है। इसको ऑयल को अच्छे से मिक्स करने का मैदे में देखो ये बेंडिंग हो रही है। हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसका आटा गूंदेंगे। देखें हमारा कितना सॉफ्ट ये आटा बन चुका है। अभी हम इसकी पापड़ी बनाएँगे। एक हिस्सा हमने लिया है दो कप मैदे से, इसकी हम रोटी बेलेंगे। रोटी को ज़्यादा पतला नहीं, ज़्यादा एकदम मोटा नहीं रखने का है। अभी हमें पहले कांटे से ऐसे पूरे इधर छेद करेंगे, क्योंकि फिर ये पूड़ी फूलेगी, फूलना नहीं चाहिए ना सेव पपड़ी। पूरे रोटी पे हमने फोक से सही छेद किया है। अभी एक ढक्कन की मदद से हम इसके छोटे छोटे पपड़ी बनाएंगे। ये देखिए, इसी तरीके से हम सारे बनाएंगे। हमने एक फ्राई पैन में ऑयल डाला है, ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। हम इस पर sev puri की पपड़ी फ्राई करेंगे। ये देखिए अच्छे से हमारी हो चुकी है गोल्डन। हम दूसरे साइड से इसको टर्न करेंगे।
ये देखिए, इसी तरीके से हम साड़ी बनाएंगे। अभी हम इसके लिए एक चटनी बनाते हैं। ये लहसुन है, ये अदरक है, हरी मिर्ची है, हरी धनिया है, नींबू है। हरी मिर्ची हमारी ज़्यादा है क्योंकि तीखी लगती है अच्छे। हमने नमक डाला है टेस्ट के हिसाब से, नींबू का जूस और दो तीन टेबल स्पून हमने पानी डाला है मिक्सी में। देखिए हमारी हरी चटनी तैयार है। मीठी वाली चटनी हमारे पास है, अगर आपको वीडियो चाहिए तो हम डालेंगे। ये देखिए हमारी मीठी वाली चटनी है, ये आलू है, ये चटनी मीठी, ये ग्रीन चटनी, ये पापड़ी हमने बनाई है sev puri की। पहले हम आलू में थोड़ी सी चॉप की हुई प्याज डालेंगे। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। बहुत टेस्टी लगती है sev puri. अभी हम एक प्लेट में इसको ऐसे लगाएंगे पापड़ी को sev puri के, और उस पर आलू लगाते जाएंगे। ये देखिए हमने सारे पापड़ी पे आलू लगाया हुआ है। अभी हम हरी चटनी लगाते जाएंगे, फिर हम मीठी वाली चटनी इस पर। बहुत टेस्टी लगती है, एक बार ज़रूर ट्राई करना हमारे तरीके से। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलना और बेल आइकन दबाना ना भूलना, क्योंकि हमारी जो भी नई वीडियो आपको अपलोड होगी वो उसकी नोटिफिकेशन मिलते जाएगी। अभी हम इसके ऊपर सेव डालेंगे sev puri की। टमाटर, प्याज, हरी धनिया, इसी तरीके से बनाए। हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलना। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।